देखिए बच्चों, हमारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये सवाल आप समझ लोगे तो इसके टाइप के जितने भी सवाल पेपर में आपके बन करके आएँगे वो आप सोल्व कर सकते हो। सवाल यहाँ पर हमारा आपको फोकस से समझना है। कक्षा दसवीं की गणित का अध्याय तेरह, पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। class 10th की मैथ्स का चैप्टर कौन सा है आपका? तेरह, अध्याय तेरह, पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। यहाँ पर आपका एग्जाम्पल नंबर तेरह क्या बोल रहा है? हनुमप्पा और उसकी पत्नी गंगामप्पा, है ना, गंगामप्पा और हनुमप्पा, हनुमप्पा और गंगामप्पा, है ना, गन्ने के रस से गुड़ बना रहे हैं। गन्ने का जो रस होता है आप लोगों ने देखे होंगे, मेरे खेत में भी चलता है घाना, है ना, उधर कब्रिस्तान के पीछे, है ना, वो वहाँ मेरा खेत लगा हुआ है, वहाँ पर भी मतलब गन्ने के रस से क्या बनाते हैं, गुड़ बनाते हैं, है ना। तो गन्ने का जो रस होता है, गन्ने के रस जब अपन गर्म करते हैं तो क्या बनता है, गुड़ बनता है। जब गन्ने का रस गर्म करो और जो तुरंत वो काक भी निकलती है ना, बिल्कुल वो गुड़ वाली, है ना, उसको खाने का मज़ा ही कुछ और है, है ना। तो गन्ने के रस से क्या बनता है, गुड़ बनता है ना। गन्ने के रस, गन्ने के रस से गुड़ बना रहे हैं। उन्होंने गन्ने, उन्होंने गन्ने के रस को गर्म करके सीरा बना लिया है। अब गन्ने का रस गर्म करता अच्छी बड़ी कढ़ाई रहती है, नीचे बिल्कुल जो गन्ने का रस अपन पेरते हैं ना, तो साटा के जो वो निक-, गन्ने के जो वो निकलते हैं ना, बिल्कुल उसको सुखा लेते हैं और उसी से बिल्कुल आग बारते हैं ना। तो है ना, तो जब गन्ने के रस को गर्म किया गया, गन्ने के रस को गर्म किया गया तो उससे क्या बनी आपकी शीरा बनी। क्या बनी है, शीरा बना ली है। अब जिस शीरा अपनी जो बनी है, जो काके भी बोलेंगे सीरा बोलेंगे, जिससे अपन क्या करते हैं, जिससे गुड़, उसको ठंडा जमाते हैं तो गुड़ बन जाता है, है ना। जो गुड़ होता है, गुड़ है ना, गुड़ बन जाता है, उसको अपन काय में डाल रहे हैं, इस प्रकार की एक बाल्टी में डाल रहे हैं, इस प्रकार के अपन एक पात्र में जमा कर रहे हैं। और ये वाला जो पात्र है आपका शंकु छिन्नक के आकार का है। शंकु छिन्नक भी ऐसे ही होता है, मैंने कल समझाया था आप लोग को शंकु छिन्नक क्या होता है। एक शंकु होता है ऐसा पूरा, उस शंकु को अपन ने बीच से काट दिए तो क्या बन गया आपका, शंकु छिन्नक बन गया। शंकु छिन्नक के आकार का है, एक पात्र में डाला जाता है, शंकु छिन्नक में डाला जाता है, इसका आकार कैसा है, शंकु छिन्नक के आकार का है। जिनमें से प्रत्येक के दोनों फलकों के वृत्ति व्यास, अब इनके यहाँ पर व्यास दिए हैं, व्यास यहाँ पर आपको कितने कितने दिए हैं, तीस सेंटीमीटर एवं पैंतीस सेंटीमीटर है। बड़े वाले का व्यास कितना है, पैंतीस सेंटीमीटर, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना था आपका, पैंतीस सेंटीमीटर का आपका क्या है, व्यास है। और छोटा व्यास कितना है यहाँ पर आपका, तीस सेंटीमीटर का यहाँ पर आपका छोटा वाला क्या है, व्यास है, है व्यास यहाँ पर आपका। तथा सांचे की ऊंचाई, सांचे की ऊंचाई एच का मान है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक की ऊंचाई एच का मान कितना है यहाँ पर आपका, 14 सेंटीमीटर है। क्लियर। सांचे की ऊंचाई कितनी है यहाँ पर आपकी, 14 सेंटीमीटर आपकी सांचे की ऊंचाई है। क्लियर। अब इतना हल करते, अब यहाँ पर सवाल ये बोल रहा है यदि, तो भैया वजन ज्ञात करना है, मतलब सबसे पहले हम ये निकालेंगे कि हमारा ये जो बर्तन है, हमारा ये जो क्या है, बर्तन है, जो हमारा ये जो पात्र है जिसमें हम गुड़ को ढाल रहे हैं, गुड़ को ढालने के लिए उसको एक निश्चित आकार देने के लिए इस टाइप का एक बर्तन होता है। जब ठंडा होता है उसको निकालते हैं तो डिगला इस प्रकार से निकल जाता है, गुड़ की भेली, है ना, क्या निकल जाती है, गुड़, गुड़ की भेली निकल जाती है, है ना। वैसे गुड़ से मुझे याद आ गया, मेरे मेरा एक क्लासमेट था, दोस्त था, उसके पास, उसके यहाँ गुड़ बेचते थे, तो उसकी हमने छाप पाड़ दी थी गुड़ गुड़, है ना। अब कोई बोलता है इसकी बहुत ही गुड़ लिखी, अच्छा गुड़, हाँ जे गुड़ बैठा है ना। <laughs> देखो ना, वो सब अलग बात है। देखो क्या है, ये जो पात्र है ना, इस पात्र में अपन क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, गुड़ बना रहा है, बना रहा है। तो कितना गुड़ इस पात्र में आ सकता है, इस बर्तन में कितना गुड़ समा सकता है, जगह कितनी है पात्र के अंदर। तो हम सबसे पहले पात्र का पूरा वॉल्यूम ज्ञात करेंगे। हम क्या निकालेंगे, पात्र का आयतन ज्ञात करेंगे। किसका आयतन ज्ञात करेंगे, पात्र का आयतन ज्ञात करेंगे। क्लियर है? पात्र का हम क्या ज्ञात करेंगे, आयतन या वॉल्यूम ज्ञात करेंगे, पात्र का आयतन। तो देखिए यहां पर हम क्या लिखेंगे, आप यहां पर देख सकते हो, यहां पर डालेंगे हम हल, यहां पर हम क्या डालेंगे, हल डालेंगे। और जहां हल डालकर हम लिखेंगे दिया है, क्या लिखेंगे, दिया है। क्या दिया है, शंकु, शंकु छिन्नक दिया है। पात्र शंकु छिन्नक के आकार का है, दिया है। शंकु छिन्नक की त्रिज्याएं, त्रिज्याएं क्रमशः, शंकु छिन्नक की त्रिज्याएं, है ना। यहां पर व्यास दिया है, पहले यहां पर हम लिखेंगे व्यास, शंकु छिन्नक का व्यास, शंकु छिन्नक का व्यास क्रमशः क्या दिया है, क्या दिया है यहां पर आपका 35 सेंटीमीटर और कोमा क्या दिया है, 30 सेंटीमीटर है। तब माना, तब माना त्रिज्या आर वन, पहले त्रिज्या आर वन बराबर व्यास की आधी, त्रिज्या क्या होती है आपकी आर वन, व्यास की आधी होती है। व्यास आपका 35 सेंटीमीटर है, 35 का है ना, व्यास आपका कितना है, 35 सेंटीमीटर है, व्यास का आधा कर दो, व्यास का आधा मतलब व्यास 35 है, इसमें 2 का भाग कर दो। किसी भी संख्या में यदि आप 2 का भाग करते हो मतलब आप उसका क्या कर रहे हो, आधा कर रहे हो। कर दिया यहाँ पर आपने इसका आधा, है ना, व्यास का आधा कर दिया, आपकी पहली त्रिज्या निकल गई। अब ये, ये भी व्यास है आपका 30 सेंटीमीटर, ये भी व्यास है ना, इसका भी आधा कर देंगे तो 15 सेंटीमीटर की निकल जाएगी, इसकी त्रिज्या निकल जाएगी। तथा are to बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका तीस बटे दो सेंटीमीटर। अब त्रिज्या are to, त्रिज्या are to बराबर तीस का आधा करो, कितना जाएगा तीस का आधा? पंद्रह सेंटीमीटर। तीस का आधा कितना जाएगा? पंद्रह सेंटीमीटर आपका निकल करके आ जाएगा। तीस का आधा कितना होता है आपका? पंद्रह सेंटीमीटर होता है। तो पहली त्रिज्या आर वन बराबर हो गई आपकी पैंतीस बटे दो और दूसरी त्रिज्या are to बराबर हो गई आपकी पंद्रह सेंटीमीटर। क्लियर है? और एक और चीज यहाँ पर दी गई है, शंकु छिन्नक की क्या दी गई है? <coughs> ऊंचाई कितनी दी गई यहाँ पर आपको? एच बराबर चौदह सेंटीमीटर तथा ऊंचाई, तथा ऊंचाई एच बराबर कितनी दी गई यहाँ पर आपको? चौदह सेंटीमीटर यहाँ पर आपको ऊंचाई दी गई है। अब हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे कि पात्र के अंदर कितना गुड़ जा सकता है, पात्र के अंदर कितना गुड़ समा सकता है, हम पहले वो निकालेंगे। मतलब हम क्या निकालेंगे? शंकु छिन्नक का हम आयतन निकालेंगे। शंकु छिन्नक का हम क्या निकालेंगे? आयतन निकालेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे तब, तब शंकु छिन्नक का आयतन, और शंकु छिन्नक का आयतन, आयतन मतलब वॉल्यूम, शंकु छिन्नक का आयतन का सूत्र क्या होता है? मैंने कल लिखवाया था आप लोग को, एक बटे तीन पाई एच आर वन का वर्ग धन are to का वर्ग धन आर वन इंटू, यही होता है एक बटे तीन पाई एच आर, एक बटे तीन पाई एच आर वन का वर्ग धन are to का वर्ग धन R one into R two. ये क्या होता है हमारा शंकु छिन्नक का आयतन निकालने का क्या होता है? सूत्र होता है। क्लियर है? शंकु छिन्नक के आयतन निकालने का हमारा क्या होता है? ये सूत्र होता है। बराबर का हो गया बराबर एक बटे तीन का हो जाएगा एक बटे तीन गुणा पाई का मान कितना लेना है? बाईस बटे सात, क्योंकि पाई का मान कुछ और दिया है सवाल में, देखो कुछ नहीं दिया है, पाई का मान हम कितना लेंगे? बाईस बटे सात गुणा ऊंचाई एच का मान कितना है? ऊंचाई एच का मान यहाँ पर चौदह है, ऊंचाई एच का मान रख दिए चौदह ब्रैकेट में आर वन का वर्ग, आर वन का मान है पैंतीस बटे दो का वर्ग, आर वन मतलब पैंतीस बटे दो का वर्ग मतलब दो बार मल्टीप्लाई, पैंतीस बटे दो गुणा पैंतीस बटे दो, घात दो मतलब दो बार मल्टीप्लाई, धन का हो गया धन, are to का स्क्वायर, are to का स्क्वायर मतलब are to यहाँ पर पंद्रह है, पंद्रह की घात दो और पंद्रह का वर्ग कितना होता है? दो सौ पच्चीस धन R one into R two, R one का मान यहाँ पर हो गया पैंतीस बटे दो, ये रख दिया पैंतीस बटे दो गुणा are to का मान हो गया पंद्रह, गुणा क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका पंद्रह। अब जो कट रहा वो काट देंगे, बराबर का हो गया बराबर, एक बटे तीन का हो गया एक बटे तीन, सात इक्कम सात और सात दूनी चौदह और बाईस दूनी कितना हो गया आपका चवालीस। अब इसके बाद पैंतीस में पैंतीस का मल्टीप्लाई करो, पैंतीस गुणा पैंतीस कितना होता है?
पैंतीस में पैंतीस का मल्टीप्लाई करो, पैंतीस गुणा पैंतीस, पचम पच्चीस का पाँच हासिल का दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, पाँच तीन पंद्रह का पाँच हासिल का एक, तीन तीन और एक कितना हो गया आपका दस, सात पाँच बारह दो हासिल का एक, एक और एक दो, बारह सौ पच्चीस। पैंतीस का वर्ग कितना होता है? बारह सौ पच्चीस, बटे का बटे दो दूनी कितना हो गया आपका चार, धन दो सौ पच्चीस का हो गया दो सौ पच्चीस, बटे में कुछ नहीं एक मान लिए धन। पैंतीस में पंद्रह का मल्टीप्लाई करना, पंद्रह पाँच ही पंद्रह पाँच पचहत्तर का पाँच हासिल का सात, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस और सात कितना होता है आपका? पैंतालीस और सात, और पैंतालीस और सात कितना होता है बावन, बटे में दो का दो, ये हो गया ब्रैकेट आपका क्या हो गया, ये बंद हो गया। क्लियर है? उतारो इतना, उतार लिए, हो गया उतार के, बराबर का हो गया बराबर, एक बटे तीन का हो गया एक बटे तीन गुणा चौवालीस का हो गया चौवालीस, चार दो चार एक और दो का एलसीएम कितना आ गया यहाँ पर आपका, कितना आएगा चार आएगा। लघुत्तम कितना आएगा चार, एक और दो का लघुत्तम आएगा आपका चार। अब चार में चार का भाग दो एक ही बार जाएगा, चार एक कम चार, एक का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे उतने का उतने ही आएगा। बारह पच्चीस का हो गया बारह पच्चीस, धन का हो गया धन। अब चार एक का पहाड़ा से बढ़ोगे चार से आगे ना बढ़ो, एक चौ चार, एक का इसके बट्टे में एक है, इसके बट्टे में चार है, एक का पहाड़ा से बढ़ो चार से आगे ना बढ़े, एक चौ चार, चार बार में गया, चार का मल्टीप्लाई दो सौ पच्चीस में कर देंगे, दो सौ पच्चीस में चार का मल्टीप्लाई कर दो, दो सौ पच्चीस गुणा चार धन। अब दो का पहाड़ा से बढ़ो कि चार से आगे ना बढ़े, दो एक कम दो और दो दूनी चार, दो बार में गया, दो का मल्टीप्लाई पाँच से पच्चीस में कर दो, पाँच सौ पच्चीस गुणा दो। अब देखेंगे आप यहाँ पर बराबर का हो गया बराबर, एक बटे तीन का हो गया एक बटे तीन गुणा चौवालीस का हो गया चौवालीस। अब बारह पच्चीस का हो गया बारह, बारह सौ पच्चीस धन, चार पंच बीस का शून्य हासिल का दो, चार दूनी आठ और दो दस का शून्य हासिल का एक, चार दूनी आठ और एक कितना हो गया नौ धन, दो पंचे दस का शून्य हासिल का एक, दो दूनी चार और एक हो गया पाँच, दो पंचे कितना हो गया दस, बटे में चार का चार, ब्रैकेट हो गया आपका क्या बंद, बराबर है ना, चौवालीस से कम चौवालीस बटे में तीन का तीन। अब ब्रैकेट में हल करो, पाँच जीरो जीरो का हो गया आपका पाँच, दो जीरो पाँच, पाँच और दो कितना हो गया आपका सात, है ना, नौ और दो कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह का एक हासिल का एक और एक दो और एक कितना हो गया तीन, बटे में चार का चार, है ना।
ठीक है? अब जो कट रहा वो काट दो, उतार ले नीचे का। चार एक कम चार चार एक कम चार चार एक कम चार, है ना? अब ये तीन से कट जाएगा, सात पाँच बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, नहीं कटेगा। और ग्यारह में ग्यारह और तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर का मल्टीप्लाई करो, ग्यारह पाँच पचपन का पाँच, हासिल का पाँच, ग्यारह सात सतहत्तर, सतहत्तर और पाँच कितना होगा आपका? सतहत्तर, अठहत्तर, उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, बयासी, सतहत्तर और पाँच हो गया आपको कितना? बयासी का दो, हासिल का आठ। ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह और आठ कितना हो गया आपका? उन्नीस का नौ, हासिल का एक। ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस और एक कितना हो गया आपका? चौंतीस। और बटे में कितना है यहाँ पर आपका? तीन एक कम तीन। अब भाग दे दो, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, चार में से तीन का कितना बचा? एक। तीन का पहाड़ से उन्नीस से आगे बढ़े, तीन छिंग अठारह, उन्नीस में से अठारह कितना बचा? एक, तीन चौ बारह, तीन एक कम तीन, तीन में से पाँच का कितना बचा? दो, भाग नहीं जा रहा लग गया यहाँ दशमलव, वहाँ लग गया जीरो, दो पे जीरो हो गया बीस। अब तीन कैसे बढ़ो, बीस से आगे ना बढ़े तो तीन छिंग कितना होता है आपका? अठारह। ये हो गया आपको ग्यारह हज़ार छः सौ इकतालीस, है ना। ये आ गया आपके पात्र का आयतन, आपके पात्र में इतना आयतन है और इकाई आयतन काय में आता है? घन सेंटीमीटर में आता है। तो शंकु छिन्नक का आयतन कितना हो गया? हमारे पात्र में इतने आयतन में गुड़ समा सकता है। गुड़ रखने के लिए हमारे पास इतना एरिया उपलब्ध है। क्लियर? ग्यारह हज़ार छः सौ इकतालीस घन सेंटीमीटर का आयतन हमारे पास क्या है? उपलब्ध है। क्या रखने के लिए? गुड़ को रखने के लिए इतना एरिया हमारे पास क्या है? उपलब्ध है। यहाँ लिख दो अर्थात शंकु छिन्नक का आयतन इतना हो गया, उतार के उतारो जल्दी से, सबने उतार लिए। यहाँ पर लिख दो अर्थात शंकु छिन्नक का आयतन बराबर, यहाँ पर लिख दो अतः शंकु छिन्नक का आयतन बराबर कितना आ गया आपका? ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस दशमलव छः घन सेंटीमीटर आ गया। आ गया। अब अब सवाल हम आगे पढ़ते, हमको ये बताना है, देखो यदि, देखना, यदि एक घन सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर का मतलब क्या होता है? देखो घन सेंटीमीटर का मतलब यहां पर क्या होता है? घन सेंटीमीटर का मतलब घन सेंटीमीटर मतलब क्या होता है? घन सेंटीमीटर मतलब जो होता है कि एक सेंटीमीटर लंबी ये वाली भुजा हो और एक सेंटीमीटर जो खड़ी वाली भुजा हो, ये ऊंचाई वाली है ना, तीन बीमा होती है, और एक सेंटीमीटर ये वाली बीमा हो, तो उससे मिलाकर के जो घनाभ बनेगा इतना बड़ा, है ना, जो बना आपका घनाभ इतना बड़ा, एक घन, इसको बोलेंगे हम एक घन सेंटीमीटर। क्लियर? एक घन सेंटीमीटर का इसको हम क्या बोलेंगे? घनाभ बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम? एक घन सेंटीमीटर का घनाभ बोलेंगे। एक सेंटीमीटर की भुजा आपकी ये वाली हो गई, एक सेंटीमीटर की भुजा आपकी ये वाली हो गई, और एक सेंटीमीटर की भुजा आपकी ये वाली हो गई, हो गई, है ना। तो इसको हम क्या बोलेंगे? एक घन सेंटीमीटर का घनाभ बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम? एक घन सेंटीमीटर का घनाभ बोलेंगे। तो इतने इतने गुण का एक घन सेंटीमीटर मतलब इतना एक डब्बा बना है गुड़ का, गुड़ का क्या बनाया हमने? डब्बा। एक सेंटीमीटर कितना से होता है? यहाँ से लेकर इतना था ना। एक घन सेंटीमीटर का हमारा जो डब्बा बना, इस टाइप का जो हमारा क्या बना, डब्बा बना एक घन सेंटीमीटर का है ये डब्बा, है ना, एक डब्बा बना, एक डिगला बना एक घन सेंटीमीटर का। ये वाली भुजा भी एक सेंटीमीटर, ये वाली भी एक सेंटीमीटर, ये वाली भी एक सेंटीमीटर। तो इतनी जगह में यदि हम क्या भरते, राव भरते। राव का मतलब होता है वो काकबी, है ना, जो गुड़ बनाने बनाने के बाद जो निकलता है ना, है ना, गीला, है ना, है ना, पिघला वाला गुड़, है ना, है ना। अगर हम इतनी हम भरते तो एक घन सेंटीमीटर जो हमने यहाँ पर राव भरे, उसका द्रव्यमान मतलब उसका वजन कितना है आपका? एक दशमलव दो ग्राम है। अगर आपने एक घन सेंटीमीटर के एरिया में घनाभ में यदि आपने पूरा भरे एक डिगला, है ना, गुड़ का, है ना, और यदि आपने ले जा करके उसको नाप करके आपने लेकर के आया तो उसका वेट कितना है, उसका वजन कितना है? एक वन पॉइंट टू ग्राम है। कितने ग्राम है? वन पॉइंट टू ग्राम है, है, है ना। तो, तो सांचे में भरी जा सकने वाली राव का द्रव्यमान ज्ञात करो। तो जब हम इतने पूरे सांचे में उस पूरे गन्ने के रस का जो राव निकल के आया है, जिससे हम गुड़, जिसको हम गुड़ में ढालने वाले हैं, अगर हम इस पूरे सांचे में अगर उसको ले जाकर के भर दे तो कुल कितने, उसका वजन कितना निकल करके आएगा, उसका वजन कितना निकल करके आएगा, आपको ये बताना है। क्लियर है? आया समझ में नहीं आया? क्या बताना कि सांचे में जितना आपका राव आएगा उसका वेट कितना है आपका, है ना। तो देखो यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम ये लिखेंगे, चूंकि एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान बराबर कितना है आपका 1.2 ग्राम है। यहां पर हम क्या लिखेंगे, चूंकि एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान बराबर कितने सेंटीमीटर, एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान बराबर कितना है यहां पर आपका 1.2 ग्राम है। एक घन सेंटीमीटर में कितना द्रव्यमान का राव आ जा रहा है आपका, एक घन सेंटीमीटर में आपका 1.2 ग्राम राव आपका समा जा रहा है। क्लियर है? 1.2 ग्राम राव आपका समा जा रहा है। आपका जो बर्तन है है ना, इसमें कितने घन सेंटीमीटर राव आ सकता है? तो आपके बर्तन में 11,641 घन सेंटीमीटर राव आ सकता है। तो जब एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान इतना है, जब एक चॉकलेट पांच रुपए की, तो 25 चॉकलेट कितने रुपए की होगी? अपन 25 में 5 का मल्टीप्लाई करेंगे। उसी प्रकार जब एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान एक दशमलव दो ग्राम है, तो ग्यारह हजार छह सौ इकतालीस किलो, हाँ, ग्यारह हजार छह सौ इकतालीस घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान कितना होगा? तो अपन एक दशमलव दो में ग्यारह हजार छह सौ इकतालीस से क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अपना क्या निकल के जाएगा? द्रव्यमान निकल करके आ जाएगा। इसीलिए जब एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान एक दशमलव दो ग्राम है, इसीलिए कितने कितने निकाल लेंगे यहाँ पर हम? ग्यारह हजार ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस दशमलव छः घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान निकाल लेंगे। जब एक घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान एक दशमलव दो ग्राम है, तो ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस दशमलव छः घन सेंटीमीटर राव का द्रव्यमान कितना जाएगा? ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस में अपन इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। ये हो गया आपका ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस दशमलव छः गुणा एक दशमलव दो ग्राम हो जाएगा। दशमलव को छोड़ो और सिंपल यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करो, तो देखो ग्यारह हजार छः सौ इकतालीस और ये हो गया छः गुणा किससे कर रहे हैं यहाँ पर हम? इसका बारह से कर रहे हैं। बारह छिंग बहत्तर का दो हासिल का सात, बारह कम बारह, बारह और सात कितना होता है आपका? उन्नीस, उन्नीस का नौ हासिल का एक, बारह चौ क्या बात, बारह चौ बहत्तर, बहुत शानदार। अबे बेल नलायक ढोर गवार, गवार लोग सुधर जाओ भाई, मत करो, मत थुकाओ, अबे मत थुकाओ। सेंटर फ्रूट खाओ और जवान पे लगाम लगाओ, लेकिन सही तो बोलो। बारह चौ कितना होता है? कल बीस तक सब पहाड़े याद करके आएंगे। कहाँ तक? पहाड़े याद करने से कैलकुलेशन आपके लोग की फास्ट हो जाएगी, है ना। बारह चौ अड़तालीस, बारह चौ कितना हो गया आपका? अड़तालीस, है ना, है ना। अड़तालीस और एक कितना हो गया आपका? उनचास, उनचास का नौ हासिल का चार, बारह छिंग बहत्तर, बहत्तर और चार छिहत्तर, छिहत्तर का छः हासिल का सात, बारह कम बारह, बारह और सात उन्नीस, उन्नीस का नौ हासिल का एक, बारह कम बारह और कितना हो गया आपका? तेरह। कितना आगे मल्टीप्लाई करने पर? तेरह छियानवे निन्यानवे दो, तेरह छियानवे निन्यानवे दो। अब यहाँ पर एक और एक कितने संख्या के पहले यहाँ पर दशमलव लगा है आपका? कुल दो संख्या के पहले यहाँ पर क्या है आपका? दशमलव है। तो एक और एक यहाँ पर कुल दो संख्या के एक संख्या और एक संख्या, कुल दो संख्या के पहले दशमलव लगा है, तो एक दो संख्या के पहले क्या लग जाएगा? दशमलव हो जाएगा तेरह हजार। अब बयानवे को यहाँ पर मैं इधर एक बढ़ा देता हूँ, ये बयानवे लिखा है सौ के करीब में, सौ को तो यहाँ पर एक बढ़ जाएगा, है ना। तो सिक्सटी नाइन का हो जाएगा यहाँ पर क्या? सत्तर ग्राम।
है ना, इतने ग्राम, है ना, तेरह हजार नौ सौ सत्तर ग्राम भर सकते हैं। और तेरह हजार नौ सौ सत्तर ग्राम में कितने किलोग्राम होंगे? एक हजार ग्राम में एक किलोग्राम, तो तेरह हजार ग्राम में तेरह किलोग्राम, कितना हो जाएगा? ग्राम को किलोग्राम में चेंज करने के लिए एक हज़ार का भाग देंगे, है ना। तो तेरह हजार नौ सौ सत्तर ग्राम को मैंने कर दिया किलोग्राम में कन्वर्ट, और भाग कितने का दूंगा? एक हज़ार का भाग, है ना, क्योंकि एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं। एक दो तीन, तो एक दो तीन संख्या पहले क्या लग जाएगा? दशमलव, तेरह दशमलव नौ सात किलो किलोग्राम। मतलब कि अपनी गुड़, एक गुड़ की भेली कितने की बनेगी अपनी? तेरह किलो संतानवे ग्राम की यहाँ पर आपकी क्या बनेगी? गुड़ की भेली बनेगी। तेरह किलो नौ सौ सत्तर ग्राम की गुड़ की भेली बनेगी। यहाँ लिख देंगे अतः, अतः, अतः सांचे में भरे जा सकने, सकने वाले राव का द्रव्यमान। सांचे में भरे जा सकने वाले राव का द्रव्यमान कितना है? तेरह किलो संतानवे ग्राम, नौ सौ सत्तर ग्राम। सवाल समझ में आएगी नहीं?